हाई गाईज थोड़ा सा थंडा ही पानी ले लिजिए किसी तरह का कोई जंजट नहीं पालना है और इसे खुप अच्छी तरह से हिलाते रहे चम्मस से हिला लिजिए और इतना हिला ये कि इसका जो टेक्शर है वो क्रीमी हो जाए क्रीमी टेक्शर के सांस सांथ काफी फलपी भी हो जाए यानि जो कॉफी है वो अपना पूरा फ्लेवर इस मिक्शर में छोड़ दे और फलपी यानि बहुत हलका हो जाएगा तो ये चम्मस से अपने आप गिरने लग जाएगा देखिए आप इस तरह से गिर रहा है आपको किसी भी तरह का विसकर लेने की जरुवत नहीं है साधरन चम्मस से ही आप खूब फेट ये और आराम से फेटते फेटते इसका कलर भी चेंज जाएगा ये काफी हलकी फलपी हो जाएगी इसी फलपी और क्रीमी टेक्स्चर वाले मिक्शर से हमारी बहुती स्वादिष्ट कॉफी तयार होगी अब हमने बह स्वादिष्ट टेक्चर आपको देखने को मिल रहा है देखिए उपर से जाग आ गया है ये हमारी कॉफी अगर हम मार्केट में लेंगे काफी एक्सपेंसी होगी उपर से चोकलेट पाउडर हम थोड़ा सब रख देंगे लीज ये तैयार है नो जंजट कॉफी नए साल मे आप बनाईए नो जंजट कॉफी इस तरह की नो जंजट कॉफी आप कभी भी आसानी से बना सकते हैं गर्मा गरम कॉफी पीने का मज़ा तभी है जब इसको बनाने में हमें कोई जंजट ना लगे भर पर ही आप इस तरह की नो जंजट कॉफी तैयार कर सकते हैं और आराम स एसी कॉफी का लुद्व उठा सकते हैं वीडियो देखने के लिए आपका पहुत बहुत धन्यवाद